फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का वेलकम करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। दोस्तों, हम आपके लिए लेकर आए हैं स्पेशल सेगमेंट में शकुन अपशकुन। जी हाँ, जिसे कहते हैं शुभ अशुभ। और आज हम बात करेंगे बहुत खास विषय पर। विषय है आज हमारा, क्या उम्र से पहले झड़ रहे हैं आपके बाल? यह है अशुभता की निशानी। आइए इस बारे में बात करते हैं। देखिए, आपने भी सुना होगा कि बालों का झड़ना बहुत कुछ सिंबलिक होता है, बालों का पकना भी बहुत कुछ सिंबल होता है, है ना। लेकिन आज आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताएंगे जो आपको सोच में डाल देगी। क्या उम्र से पहले झड़ते हुए बाल अशुभता की निशानी है? अगर ऐसा है तो आप चेक कीजिए क्या यह आपके साथ हो रहा है। देखिए, अक्सर कुछ लोग बालों को संवारने के इतने शौकीन होते हैं कि जेब में साहब कंघी भी लेकर घूमते हैं। और महिलाओं की तो क्या बात करें, आप ये देख लीजिए, जो कैरी व कैरी करने वाला जो पर्स होता है उसमें पूरा ब्यूटी पार्लर होता है साहब, और उसमें ब्रश का होना तो बड़ा लाजमी है, क्योंकि महिला के लिए साज और श्रृंगार बहुत आवश्यक है। लेकिन क्या ये आप जानते हैं कि विश्व भर में बाल और कंघी को लेकर कई शकुन अपशकुन भी प्रचलित हैं? क्या उम्र से पहले आपके बाल झड़ रहे हैं या बाल आपके सफेद हो रहे हैं? ऐसा है? क्या कंघी बनाते समय आपको बाल कुछ या प्रकृति कुछ संकेत देते हैं? तो इस एपिसोड में हम बात करेंगे बालों से संबंधित कुछ शकुन अपशकुन की, और बड़े विशेष शकुन अपशकुन हैं, बहुत स्पेसिफिक हैं ये। आपको ये भी बताएंगे क्या शकुन है और ये भी बताएंगे क्या अपशकुन है। देखिए, बाल बनाते समय शुरुआत कर रहे हैं इसकी, तो बाल बनाते समय अगर कंघी जमीन पर गिर जाए तो यह एक शुभ शकुन माना जाता है। बाल बनाते समय हाथ से कंघी जमीन पर गिर जाने का अर्थ है सुख साधनों में बढ़ोतरी होना। ये जो बाल हैं ये शनि है और जो फर्श है, जो जमीन है, ये शुक्र है। तो शुक्र और शनि का मिलन यानी कि सुख साधनों में बढ़ोतरी होगी। बाल बनाते समय हाथ से कंघी नाली में अगर गिर जाए, वॉशरूम में या टॉयलेट के फ्लश में गिर जाए, तो यह भी शुभ शकुन माना जाता है। बाल बनाते समय कंघी अगर हाथ से नाली में या फ्लश में गिर जाए, इसका अर्थ है जल्दी ही संतान की प्राप्ति होगी। अब ऐसा नहीं कि बुढ़ापे में ऐसा हो जाए तो ऐसा होगा, नहीं।
बाल बनाते समय हाथ से कंघी के दांत अगर टूट जाएं, कोम में आपने देखा होगा कि जब हम बनाते हैं तो उसमें बाल हो, मतलब कोम में दांत होते हैं, है ना, तो अगर उसके दांत टूट जाएं बाल बनाते समय तो यह एक शकुन माना जाता है। इसका अर्थ है ये एक शुभ शकुन है। तो बाल बनाते समय हाथ से कंग, हाथ से बाल बनाते समय कंघी के दांत टूट जाने का अर्थ है सामाजिक प्रतिष्ठा बढ़ेगी, आपकी इज्जत बढ़ेगी। बाल बनाते समय बालों का टूटकर कपड़ों पर आ जाना आम बात है, आप देखिएगा, इसको चेक कीजिएगा। बाल बनाते समय बालों का टूटकर कपड़ों पर आना एक शकुन माना जाता है। बाल बनाते समय बालों का टूटकर कपड़ों पर आ जाना, इसका अर्थ है धन लाभ होगा। बाल बनाते समय बालों का टूटकर जमीन पर गिर जाना, यह अशुभ संकेत है, यह अपशकुन है। बाल बनाते समय बालों का टूटकर जमीन पर गिरने का अर्थ है धन हानि होगी। अब आते हैं स्पेसिफिक पॉइंट पे, जो खास मुद्दा है। देखिए, उम्र के अनुसार सबके बाल झड़ते हैं, है ना। तो उम्र के अनुसार पुरुषों के सिर के बालों का कम होना धनी होने की निशानी माना जाता है। वो कहते हैं ना साहब, चांद निकल आया है मतलब पैसा बहुत आ गया है, सुना होगा आपने, और ये सच भी है। उम्र से पूर्व यानी कि उम्र से पहले पुरुषों के सिर में बालों का कम होना अशुभ संकेत है, जिसका मतलब है बीमारी की निशानी है। पुरुषों के छाती के बाल, पुरुषों के छाती के बाल होना भाग्यशाली होने की निशानी माना जाता है। और उम्र के अनुसार पुरुषों के छाती के बाल सफेद होना भी शुभ संकेत है, ये शनि के शुभ प्रभाव देने की निशानी है। उम्र से पूर्व यानी कि उम्र से पहले पुरुषों के छाती के बाल अगर सफेद पड़ जाएं, पकना शुरू हो जाएं, तो ये शनि के बुरे प्रभाव देने की निशानी है। उम्र के अनुसार स्त्री के सिर से के बाल सफेद होना सौभाग्य की निशानी है और इसका मतलब होता है कि आप सुखी हैं, संपन्न हैं, घर परिवार आपका पूरा है। उम्र से पहले स्त्री के सिर के बाल सफेद होना दारिद्रता की निशानी मानी जाती है, यानी कि गरीबी आएगी। महिलाओं के सिर के बालों का कम होना, देखिए आपने देखा होगा कई महिलाएं बिल्कुल गंजीनुमा हो जाती हैं और वह पूरी ना हो करके बालों की परसेंटेज बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। तो महिलाओं के सिर के बालों का कम होना दुर्भाग्य माना जाता है। यह अशुभ संकेत भी है और यह दुर्भाग्य का संकेत भी है। और महिलाओं के सिर से बालों का कम होना उम्र से पहले, है ना, ये संतान के लिए कष्टकारी माना जाता है। तो दोस्तों आज हमने जाना किस प्रकार बाल हमें ये जो प्रकृति के माध्यम से हमें शुभ या अशुभ बताते हैं, शकुन अपशकुन बताते हैं। तो क्या आपके भी बाल उम्र से पहले झड़ रहे हैं तो सावधान हो जाइए, इसके उपाय ज़रूर मौजूद हैं। तो दोस्तों ऐसे ही विशेष, ऐसे ही स्पेशल एपिसोड्स को लेकर आपसे कल फिर मुलाकात होगी। आज के लिए बस इतना ही। देखते रहिए channel Kamal Nandlal, YouTube, Facebook और आईजीटीवी नेटवर्क पर। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।